मध्यप्रदेश 23जून 2019 रविवार, मध्यप्रदेश की आज की सुबह सुबह की बड़ी खबरें। तो स्वागत है आपका Gyan Mitram News में और मैं हूं आपका ज्ञान मित्र Kuldeep pandey. दर्शकों, आज के वीडियो हम बात करने जा रहे हैं मध्यप्रदेश की आज की मुख्य खबरों के विषय में। क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुँच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। चलिए दोस्तों, प्रयास में होगा शुरू करते हैं आज के विषय, जान लेते हैं पूरी खबर को विस्तार से। आइए शुरू करते हैं पहली बड़ी अपडेट खबर से, जो कि निकल के आ रही। नकुल नाथ को बर्थडे पार्टी पर कमलनाथ ने सरकारी बंगला गिफ्ट किया। दोस्तों आपको बता दें कि बेटे के जन्मदिन पर पिता अक्सर उसे कोई ना कोई उपहार देते हैं। ज़्यादातर पिता कोशिश करते हैं कि वो इस दिन बेटे को के सपने पूरे कर दे, लेकिन यहाँ कुछ और ही हुआ है। पिता सीएम श्री कमलनाथ, बेटा सांसद, दोनों सरकारी ए, सरकारी, इसलिए उपहार भी सरकारी होना चाहिए। सीएम कमलनाथ ने नकुलनाथ को उनके जन्मदिन के अवसर पर भोपाल में सरकारी बंगला आवंटित किया है। नकुलनाथ को भोपाल के चार इमली का सबसे बड़ा और शानदार सरकारी बंगला बी सत्रह आवंटित किया गया है। इस बंगले में शिवराज सिंह चौहान के नज़दीकी पूर्व मंत्री भूपेंद्र सिंह रहा करते थे। भूपेंद्र सिंह ने बंगला खाली नहीं किया है, फिर भी आवंटित कर दिया गया है। दिसंबर 2018 में खबर आई थी कि यह बंगला ज्योतिरादित्य सिंधिया को आवंटित कर दिया गया है। कमलनाथ ने एक तीर से दो शिकार किए हैं। दरअसल इस आवंटन के साथ सीएम कमलनाथ ने एक तीर से दो शिकार किए हैं। एक तरफ अपने बेटे को सीएम हाउस के बाद दूसरा सबसे शानदार बंगला आवंटित किया है और दूसरी तरफ ज्योतिरादित्य सिंधिया को चोट पहुंचाई है। दरअसल सिंधिया इस बंगले का आवंटन अपने नाम चाहते थे। भोपाल में कुछ भाजपा नेताओं को दस, दस्तावेजों में समाज सेवी बताकर बंगले आवंटित किए गए हैं। सिंधिया भी यही चाहते थे। पिछले दिनों सिंधिया गुट के मंत्री ने कमलनाथ से बहस की थी। यह आवंटन उसी का जवाब माना जा रहा है। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं दूसरी बड़ी अपडेट खबर की, जो कि निकल के आ रही है। सहकारी कर्मचारियों की मांग पूरी करने गठित कमेटी की पहली मीटिंग। दोस्तों आपको बता दें, मध्यप्रदेश सहकारी संस्थान के कर्मचारियों की कई वर्षों से चली आ रही मांग जल्दी ही पूरी होने वाली है। राज्य शासन के वचन पत्र की कंडिका बहत्तर सहकारिता संस्थाओं के कर्मी कर्मियों हेतु पृथक कैडर का गठन कर उनके नियमितीकरण, वेतन में समानता का सरकारी कर्मचारियों की तरह सुविधाओं का बढ़ाएंगे कि क्रियान्वयन हेतु नया नियम बनाने की मध्यप्रदेश शासन सहकारिता विभाग मंत्रालय भोपाल से ने दिनांक 19 जून को आदेश जारी कर सहकारी समिति संस्थाओं के कर्मचारियों के हित का ध्यान रखते हुए सुझाव कमेटी का गठन किया गया है। गठित सुझाव कमेटी में एक श्री भगवान सिंह जी यादव ग्वालियर, दो यादव यादवेंद्र सिंह जी टीकमगढ़ और श्री नन्हे सिंह जी धुर्वे जबलपुर तीन और चौथे नंबर पर श्री रामेश्वर जी पटेल इंदौर से और पांचवें नंबर पर श्री उदय प्रताप सिंह जी भिंड और छठवें नंबर पर श्री चंद्रिका द्विवेदी जी छतरपुर और छठे और श्री दीपक सक्सेना जी छिंदवाड़ा एवं अपर पंजीयन महोदय सहकारिता संस्थान भोपाल, प्रबंधक संचालक महोदय मध्यप्रदेश राज्य सहकारी बैंक भोपाल और संयुक्त आयुक्त महोदय सहकारी संस्थाएं भोपाल द्वारा आज दिनांक 22 जून 2019 को गठित समिति की बैठक मध्यप्रदेश राज्य सहकारिता बैंक मर्यादित भोपाल के समन्वय भवन में आयोजित की गई है। इस बैठक में मध्यप्रदेश सहकारी संस्थाएं कर्मचारी महासंघ मध्यप्रदेश के प्रदेशाध्यक्ष श्री राजेंद्र सिंह खींची, प्रदेश उपाध्यक्ष श्री इंदर सिंह गौड़, प्रदेश महासचिव श्री अशोक मिश्रा शहडोल, जिलाध्यक्ष श्री कैलाश पंवार सीहोर और श्री कृपाराम मालवी, श्री गोपाल सिंह तिवारी सीहोर से जिलाध्यक्ष श्री संतोष शुक्ला देवास, श्री हरेंद्र सिंह ऑपरेटर देवेंद्र सिंह देवास और राजेश पवार संयोजक सीहोर, श्री यमुना मिश्र शहडोल एवं संस्थाओं के अन्य कर्मचारियों के साथ सहकारी समिति के कर्मचारियों के लिए गठित कमेटी के प्रतिनिधियों से महासंघ के कर्मचारियों अपने मांगों को लेकर बैठक के पूर्व एवं बैठक की कार्रवाई में सहकारी समितियों कर्मचारियों महासंघ के प्रतिनिधियों के ने भी अपनी मांग से अवगत कराया है। कमेटियों के सदस्य महोदय ने कर्मचारियों को आश्वस्त किया है कि यह बैठक सिर्फ अपनी मांगों के निराकरण के लिए ही रखी गई है। आज अब सभी अधिकारियों एवं गठित कमेटी के सदस्यों को महासंघ द्वारा कर्मचारियों की मांग मांगने के लिए अलग अलग कॉपी दी गई है, जिसमें गठित कमेटी बहुत जल्द ही कर्मचारियों की मांगों का निराकरण किया जाएगा। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं तीसरी बड़ी खबर के बारे में जो कि निकल कर शिक्षकों की क्रमोन्नति प्रस्ताव रोकने वाले प्राचार्यों के खिलाफ कार्रवाई की मांग। दोस्तों आपको बता दें, मध्यप्रदेश तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ ने ऐसे प्राचार्यों पर कार्रवाई की मांग की है जिन्होंने 30 और 24 वर्षों सेवा पूर्ण करने वाले शिक्षकों का प्रस्ताव क्रमोन्नति के लिए वरिष्ठ कार्यालय नहीं भेजा है। संघ के प्रांतीय सचिव रॉबर्ट मार्टिन ने बताया है कि संकुल प्राचार्य और कार्यालय प्रमुखों की हिला हवाली के चलते कई शिक्षक क्रमोन्नति से वंचित हो गए हैं। प्रस्ताव नहीं भेजे जाने से शिक्षक संकुल और वरिष्ठ कार्यालयों के चक्कर काटने मजबूर हैं। इस संबंध में शिक्षक जब जानकारी कर्मचारी जगत के लेने प्राचार्यों के पास पहुंचे हैं तो उन, उन्होंने यही सही जवाब नहीं दिया था। संघ के जयंत गुप्ता, निर्मल अग्निहोत्री, जिया रुहीन रहमान, मनी मीनू कांत शर्मा, दुर्गेश पांडे, दिनेश गौड़, शहीर मुमताज और विनोद सिंह सहित अन्य के ने दोषी प्राचार्यों पर कार्रवाई की मांग जिला शिक्षा अधिकारी से की है। नियुक्ति दिनांक से वरिष्ठता की मांग मध्यप्रदेश गुरुजी संविदा अध्यापक संघ के ने शासन से गुरुजियों को अन्य शिक्षक संवर्ग के अनुसार नियुक्ति दिनांक से वरिष्ठता देने की मांग की है। संघ के रामगिरी गोस्वामी ने बताया है कि मध्यप्रदेश शासन ने कहा था कि तीन माह में गुरुजी संवर्ग को नियुक्ति दिनांक से वरिष्ठता दी जाएगी, किंतु आज तक इसे आदेश जारी नहीं हुआ है। संघ के जागेश्वर यादव, विनय गर्ग, महेंद्र तिवारी, सुरेंद्र तिवारी, बलराम खरे, सुखेंद्र यादव, रामकिशन, रविंद्र राय, नरेंद्र विश्वकर्मा, राम मिलन चौकसी सहित अन्य के बताया है कि 22 जून को पूरे प्रदेश में इस मांग को लेकर सीएम ने के नाम कलेक्टर को ज्ञापन दिया जाएगा। इसके बाद भी मांग पूरी नहीं हुई तो जुलाई में राजधानी में जाकर प्रदर्शन किया जाएगा। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं चौथी बड़ी अपडेट खबर की जो कि निकल के आ रही है। व्यवसायिक पाठ्यक्रमों की प्रवेश प्रक्रिया स्थगित, फिर से फार्म भरना होगा। नए व्यवसायिक पाठ्यक्रमों के प्रवेश पहले प्रवेश में वर्ष में प्रवेश के लिए विद्यार्थियों के आवेदनों में तकनीकी कारणों से कुछ खामियां रखे रह गई हैं। ऐसे में त्रुटियां त्रुटिपूर्ण जानकारी के आधार पर अंतिम मेरिट लिस्ट जारी करने को अनु, अनुचित करार देते हुए प्रवेश नियामक प्राधिकरण ने जब अब तक की प्रवेश पंजीयन प्रक्रिया को स्थगित कर दिया है। विद्यार्थियों को अब नए सिरे से आवेदन करना होगा। उल्लेखनीय है कि प्रवेश प्रक्रिया के दौरान सर्वर डाउन होने की शिकायतें बड़े पैमाने पर मिली थी। उसी को गंभीरता से लेते हुए सीईटी सेल ने के आयुक्त ने सर्वर का संचालन करने वाली एजेंसियों के साथ गुरुवार को बैठक की। सीटीई सीईटी के सेल को शिकायत मिली है कि विद्या कि विद्यार्थियों को पंजीयन के दौरान जानकारी संकलित करने वाले वक्त तकनीकी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। यह बात उम्मीदवार द्वारा आवेदन का प्रिंट लेने पर उजागर हो रही है। इस बाबर इस बाबत ढेर सारी शिकायतें सीईटी सेल को मिल रही हैं। अंतिम मेरिट लिस्ट तैयार करने में किसी भी किस्म की गलती जानकारी गलत जानकारी के इस्तेमाल को रोकने के लिए विशेषज्ञ समिति की सिफारिश पर ऑनलाइन आवेदन की है। आवेदन पत्र और अपलोड प्रमाण पत्रों की जांच की समूचे समूचे प्रक्रिया को ही स्थगित कर दिया गया है। प्रवेश नियामक प्राधिकरण ने अब सूची प्रक्रिया नए सिरे से करने का फैसला लिया है। बा, बता दें कि सीईटी के में शामिल चार लाख से ज़्यादा विद्यार्थियों से ढाई लाख से ज़्यादा विद्यार्थियों ने अब तक कृषि, चिकित्सा, अभियांत्रिक, आर्किटेक्चर जैसे विभिन्न पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए कई घंटे सेतु केंद्र पर बैठकर पंजीयन किया था। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं पांचवीं और अंतिम बड़ी खबर के बारे में जो कि निकल के आ रही है एमसीयू घोटाले से भी संबंधित। MUC SCAM बी के कुठियाल की अग्रिम जमानत नामंजूर, अब पेशी पर ये पेशी या गिरफ्तार। दोस्तों, माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय अर्थात एमसीयू में हुई कथित अपात्रों की नियुक्ति एवं घोटाले के साम मामले में आरोपी पूर्व पूर्व कुलपति एवं वर्तमान में हरियाणा राज्य उच्च शिक्षा आयोग के अध्यक्ष प्रोफेसर बी के कोठियाल की अग्रिम जमानत की अर्जी को भोपाल कोर्ट ने नामंजूर कर दिया है। आप कोठियाल को या तो ईओडब्ल्यू के सामने पेश होना होगा पड़ेगा या फिर उनकी गिरफ्तारी की जाएगी। शनिवार को न्यायाधीश संजीव संजीव पांडे ने कोठियाल की अग्रिम जमानत अर्जी नामंजूर करने के आदेश दिए हैं। जिला अभियोजन कार्यालय भोपाल के मीडिया सेल प्रभारी योगेश तिवारी ने बताया है कि अपराध क्रमांक चौदह बटा उन्नीस धारा चार सौ नौ, चार सौ बीस, एक सौ बीस बी भादवी एवं भ्रष्टाचार निवारण की धारा सात छः मध्यप्रदेश लोक सेवा अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में आरोपित ब्रजकिशोर कुठियाल, जो कि वर्तमान में हरियाणा राज्य उच्च शिक्षा आयोग के अध्यक्ष के पद पर पदस्थ हैं। आरोपी ब्रजकिशोर कुठियाल पर आरोप है कि उन्होंने माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय भोपाल में वर्ष 2003 से दिसंबर 2018 तक की अवधि में अवैध नियुक्तियां की तथा अवैध अवैधानिक व्यय किए है। शनिवार की अदालत अदालत ने इस मामले में आरोपी ब्रजकिशोर कुठियाल की ओर से पेश अग्रिम जमानत की अर्जी नामंजूर करने के आदेश भी दिए हैं। तो दर्शकों, इतनी कुछ जानकारी जो हम आपके लेकर आए थे मध्यप्रदेश के आज की मुख्य खबरें। तो आशा करते हैं आपको हमारा आज का विषय अवश्य पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो लाइक करें और इससे अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सकें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुँच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। दर्शकों, आज के इस वीडियो में इतना ही। हम फिर आज होते हैं एक नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।